प्रियो शिक्षारतियों आपका स्वागत है हम गद्ध कैसे पढ़ें पाट पर चर्शा करने जा रहे हैं शिक्षारतियों जैसा कि आप जानते हैं कि बादचीत की शैली में जो हम आए दिन जिस भाषा को सामाने रूप में प्रस्तुत करते हैं उसे ही गद्द की संग्या दी गई है। पिछले पाटों में आपने देखा होगा कि कविता के बारे में बात की गई कि कविता को कैसे पढ़ें। लेकिन कविता चुकी भाव प्रधान होती है इसलिए उसमें विशय को संस्रिस्ट रूप में प्रस्तुत किया जाता है। इसके विप्रीत गद्द की भाषा शरल होती है, विस्पस्ट होती है और उसे समझना बहुत ही आसान होता है। लेकिन गद्द को समझने की भी जरूरत है और व्यवस्थित रूप में पढ़ने की भी जरूरत है। जैसे आप अगबार पढ़ते हैं या अलग-अलग पुस्तकें पढ़ते हैं तो उसमें जो भाषा का रूप होता है, उस भाषा के रूप से आपको परचित होना बहुत जरूरी है। तभी आप भाषा के साथ न्याय कर सकते हैं। क्योंकि भाषा हर व्यक्ति की पहचान है, भाषा अपने विचारों की अभिव्यक्ति का माध्यम है और हर व्यक्ति की छमता में अंतर होता है। इस पार्ट में उन सारे विंदूओं को उठाया जाएगा, जिनके माध्यम से गध्य को अच्छी तरह से पढ़ा जा सकता है, समझा जा सकता है और अभिव्यक्ति किया जा सकता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर इस पार्ट को आप पढ़ेंगे, तो किन-किन गुणों का विकास होगा, किन-किन पक्छों को आप समझने में समर्थ होंगे। सबसे पहले गध्य के स्वरूप तथा उसके विकास का उलेक कर सकेंगे। उसके बाद गद्दि के महत्वपर भी प्रकास ढाल सकेंगे, साथ ही गद्दि की विभिन जो विधाये हैं उनका भी परिचे दे सकेंगे, गद्दि के प्रमुक जो अवयव हैं उनको श्पस्ट कर सकेंगे, इसके अलावा गद्दि को कैसे पढ़ा जाना चाहिए, इसको समझ कर उचित तरीके से उसे प्रस्तुत कर सकेंगे। साथ ही पठित सामगरी के आधार पर उचित अनुचित के भेद को स्पष्ट करते हुए तारकिक छमता का विकास भी कर सकेंगे। और गद्य में दी गई कोई नमीन सामगरी हो उसको पढ़कर उस पर आप चिंतन कर सकेंगे। उसको समझ कर अपनी भाषा में व्यक्त भी कर सकेंगे। तो ये प्रमुक मुद्दे हैं जो इस चर्चा के दौरान स्पष्ट होंगे और एक एक कर हम उसे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि गद्य का स्वरूप क्या है और उसका विकास कैसे कैसे हुआ है। सिक्षारतियों जब हम गद्य के स्वरूप की बात करते हैं तो अनेक विद्वानों ने अनेक रूपों में गद्य के स्वरूप को बताने की कोशिश की है। किसी ने गद्य को ही अभिव्यक्ति का सबसे शशक्त माध्यम बताया। तो किसी ने भावों को सहाज रूप में प्रस्तुत करने का साधन बताया इसी तरह से आप देखेंगे तो यह पाएंगे कि गद्दे में अपने भावों और विचारों को प्रस्तुत करना बहुत ही असान होता है क्योंकि उसमें बोलचाल की भाशा होती है उसमें हम अपनी सहज अभिव्यक्ति को व्यक्त कर सकते हैं इसलिए गद्य का स्वरूप सरल स्पस्ट और बोधगम में होता है इसके बाद हम आगे चलते हैं तो हम इस बात को देखेंगे कि जो हिंदी गद्य का विकास हुआ क्योंकि हिंदी गद्य आज जिस रूप में है प्रारंब से उसी रूप में नहीं था क्योंकि अगर भारतिंदु यूग से माने तो भारतिंदु यूग में सबसे पहले गद्य को कविता के बजाए साहित्य की भाशा के रूप में प्रतिश्चित किया गया और भारतिन्दु युग के बाद दुवेदी युग, फिर छायाबाद, प्रगतिवाद और प्रियोगवाद इसमें भाषा का उत्तर-उत्तर विकास होता गया और भाषा के जो अलग-अलग रूप थे वह सामने आते गए इस गद्य के विकास को समझने के लिए हमें देखना होगा कि हिंदी गद्य लेखन का प्रारंब कब हुआ वास्तों में सन एक हजार से हिंदी गद्य को आज इसे खड़ी बोली कहते हैं उसका विकास प्रारंब हुआ लेकिन अगर इसके साहित्य के लेखन की बात देखें तो हमें उनिश्वी सताब्दी के गद्य को देखना होगा जब अंग्रेज इस देश में आये तो उन्होंने देखा कि यहां की मुख्य भाषा हिंदी है इसलिए यहां पर शाषन करने के लिए हिंदी का प्रियोग जानना बहुत ज़रूरी है इसलिए उन्होंने पोर्ट विलियम कॉलेज में हिंदी लेखकों की नियुक्तियां की जिसमें लल्लू लाल, सदासुख लाल आधी अनेक रचनाकार सामने आये और उन्होंने बहुत ही अच्छी रचनाएं प्रस्तुत की साथ ही अनुवाद के माध्यम से बहुत सारा कारे किया गया और आगे चलकर जो इसाई धर्म का प्रशार किया गया उसमें भी हिंदी का प्रियोग किया गया बाइबिल के अनुवाद के माध्यम से या अने रचनाओं के माध्यम से इसके बाद हम देखते हैं कि हिंदू धर्म माव लंबी कई रचनाकार सामने आये कई समाज सुधारक सामने आये जिसमें राजाराम मोहन राय ने अनेक आंदोलन किये और हिंदी गद्य को भी विकास करने में साहता की साथ ही ब्रह्मन समाज की स्थापना की गई उसके अलावा आरे समाज की स्थापना हुई उसमें कई रचनाएं उभर कर सामने आई और आप देखेंगे कि कई रचनाकार जैसे सद्धाराम फुल लौरी आदी जो रचनाकार थे उन लोगों ने गद्य में सुन्दर रचनाओं की स्रिष्टी की उसके बाद हम देखते हैं कि भारतेंदु काल का जो युग था उसमें कहानी और नाटक इन दो विधाओं का बहुत वर्चस्व रहा और भारतेंदु युग में बाल कृष्ण भट, प्रताप नरायन मिश्र, लाला स्री निवास दास, बदली नरायन प्रेम घन आदी अनेक रचनाकार हुए जिन्होंने हिंदी गद्य को विक्सित करने में महत्वपुर्ण भूमिका निवाई और जब भारतेंदु युग समाप्त हो गया तो दिवेदी युग का प्रारंब हुआ और महावीर प्रिशाद दिवेदी ने हिंदी को परिश्कृत, सुद्ध और परिमार्जित करने में महत्वपुर्ण भूमिका निवाई उसकाल में अनेक रचनाकार हमारे सामने आए जिसमें आप बाल मुकंद गुप्त को ले सकते हैं बाबु सेहम सुंदर दास, बाबु गुलाब राय, अध्यापक पूर्ण सेंग, गुलेरी साहब इस तरह से बहुत से रचनाकारों ने सुंदर रचनाओं की शिष्ट की और आप आगे देखेंगे कि इन रचनाकारों का जो लेखन था वो कितना सम्रिद और परिश्कृत था दुएदियू के बाद चायवाद आया जिसमें भाषा का सुंदर्य, सिल्प सुंदर्य निखर कर सामने आया फिर प्रगतिवाद और प्रियोगवाद में भाषा आम जीवन से जुड़ने लगी और आधुनिक काल तक आते आते जन जीवन के दुख दर्द से यह जो रचना कर्म था वह जुड़ता चला गया फिक्षारतियों अब हम संशेप में देखते हैं कि गद्य साहित्य की कौन-कौन सी विधाएं सामने आई जिन्होंने गद्य को परिश्कित किया उसमें सबसे प्रमुख जो इस्थान है वह है कथा साहित्य का कथा साहित्य के अंतरगत गहानी और उपन्यास इनकी रचनाएं सबसे ज़्यादा की गई और जैसा कि आप जानते हैं कि जो साहितिक विधाएं हैं उनमें कहानी सबसे प्रमुख है क्योंकि इसमें रोचकता होती है इसमें नाटकियता भी होती है और कहानी के प्रती हमारा एक स्वभाविक लगाओ भी होता है बचपन से हम कहानियां सुनते हैं तो इस काल में अनेक कहानिकारों ने रचनाएं की, दूसरी जो प्रमुख विधा थी वह थी नाटक, विधा के रूप में नाटक का प्रभुत बहुत ज़्याद आ रहा, क्योंकि अंग्रेजों का काल था, और सीधे सीधे अंग्रेजों की आलोचना करना उस समय के रचनाकार के लिए मुश्किल था, ऐसे इस्तिती में उन लोगों ने विभिन नाटकों के द्वारा अपनी बात को कहने की कोशिश की, जैसे अंधेर नगरी नाटक को ले लिजे, भारतेंद्व अधिश्चन ने अंग्रेजी शाषन पे पूरा व्यंग किया है, कुठारा घात किया है इस तरह से अनेक नाटकों की स्रिष्ट की गई और जिसमें गद्य का एक बहुत ही सुन्दर रूप दिखाई देता है आगे चलकर निबंद सहित्य का भी काफी प्रचार प्रशार हुआ, रामचंद शुक्ल और हजारी प्रशाद दिवेदी ने बहुत ही सुन्दर निबंदों की रचना की और उन लोगों ने यह दिखाया कि गद्य के माध्यम से भी बहुत ही प्रभावी तरीके से अपनी बात को कहा जा सकता है शुक्ल जी का जो निबंद है वो वास्तों में गद्य की कसोटी माना जाता है क्योंकि उनके निबंदों में भाषा का एक परिश्क्त रूप दिखाई देता है उसी तरह से तिवेदी जी के साहित्य में भारती संस्कृती चारों ओर दिखाई देती है इसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो जिन नमीन विधाओं की स्रिष्टी हुई आगे चलकर उनमें संस्मरण, रेखाचित्र, जीवनी, यात्रा वृत्तांत, आदि अनेक विधाएं सामने आई और उन विधाओं में एक विशाल भंडार साहित्य का हमारे समक्ष प्रस्तुत हुआ तो गद्य साहित्य बहुत ही पुष्ट और परश्कृत रूप में हमारे सामने बढ़ता चला गया शिक्षारतियों गद्य का महत्व जानना हमें बहुत जरूरी है और संस्कृत वागमय में कहा गया कि गद्य कवी नाम निकशम वदंती अर्थात गद्य ही विद्वानों या कवीयों की कसोटी है क्योंकि गद्य लिखना वास्तों में बहुत ही कठिन माना जगया है क्योंकि सरल भाषा में आपको प्रभावी तरीके से अपनी बात को कहना होता है जैसे आप अपने मित्रों को पत्र लिखते हैं या आप किताबें विभिन तरह की पढ़ते हैं तो उसमें आप देखेंगे कि गद्य के विभिन रूप आपको दिखाई देंगे उसमें कहीं आलंकारिक भाषा का प्रेयोग भी होगा उसमें तरह तरह से विचारों को प्रस्तुत करने का भी रूप आपको दिखाई देगा कहीं पे गद्य बहुत ही काव्यात्मक धंग से प्रस्तुत किया जाएगा तो इसलिए गद्य के विभिन रूप हैं और गद्य का हमारे जीवन में इसलिए भी महत्तु है क्योंकि यह संप्रेशन का सबसे सशक्त माध्यम है और हिंदी माध्यम से चुकी संपर्क भाषा है हमारी इसलिए इसे बहुत ही उंचा दर्जा दिया गया अब एक सवाल आपके मन में होता होगा कि गद्य को पढ़ा कैसे जाए यह सवाल इसलिए जरूरी है क्योंकि जब आप गद्य पढ़ते हैं तो आपको लगता है कि यह तो आम भाषा है इसमें कोई खास विशेस्ताय नहीं है या अलग व्याख्या की जरूरत नहीं है लेकिन जब आप किसी विशे को समझ नहीं पाते हैं तब आपको लगता है कि गद्य को भी ठीक से पढ़ने की जरूरत है और केवल साहित्ति के विद्यारतियों के लिए नहीं वलकि ज्ञान विज्ञान और सामाजिक विज्ञान और विज्ञान के विभिन छेत्रों के शिक्षारतियों के लिए भी गद्य को तरीके से अच्छी तरह से पढ़ने की जरूरत होती है तो इस बात पर विचार करना होगा कि गद्य के अवयाव कौन-कौन से हैं वे कौन-कौन से तत्व हैं जिनसे गद्य का निर्माण हुआ है गद्य को अच्छी तरह से पढ़ने के कौन-कौन से आधार हैं कौन-कौन से सस्त्र हैं इसमें पहला तत्व है विचार तत्व जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि कविता में भाव की संसलिस्टता होती है भाशा की भी संसलिस्टता होती है लेकिन गद्य में विचार की प्रधानता होती है कियोंकि किसी भी कहानी, निबन्द, उपन्यास या कोई भी सहिती की विधा हो उसमें रचनाकार अपने भावों की अभिव्यक्ति करता है और उन भावों को समझने के लिए उसमें नहित विचारों को समझना बहुत जरूरी होता है अगर आप किसी रचनाकार को समझना चाहते हैं तो उस रचनाकार की प्रिष्ट भूमी, उसकी सहित्तिक विश्षताएं उसका परिवेश, परिस्तितियां, उसका पारिवारिक वातावरण इन सारी चीजों का प्रभाव पड़ता है तो रचनाकार के सभी संदर्बों को समझ कर ही हम उसके विचारों को समझ सकते हैं क्योंकि रचनाकार पर सारी परिस्तितियों का प्रभाव पड़ता है जैसे उधारन के लिए अगर आप कुटज निबंद को लेते हैं तो कुटज निबन्द में जिस तरह से प्रकृति के एक छोटे से पौधे को लेकर दिविदी जी ने इतनी अच्छी सरजना की है, वो दिखाता है कि कुटज ने उनके जीवन को कितना प्रभावित किया, साथ ही ये भी दिखाता है कि कुटज के माध्यम से उन्होंने जीवन मूल्यों को स्थापित करने की कोशिश की, उन जीवन मूल्यों से गुजर कर रचनाकार ने इस कुटज को लिखा है, क्योंकि कुटज में चापलूसी, स्वार्थ परता, आधी जो मानसिक विक्रतियां हैं उन सब का वरणन है, यह साबित करता है कि रचनाकार उन मनस्तितियों से, उन परिस्तितियों से निश्चित रूप से निकला है, उससे गुजरा है, दूसरा जो मात्वपुर्ण तत्व है, वह है भाषा, भाषा हमारे विचारों की समभाहिका होती है, भाषा में हम अपने भावों को, अपने विचारों को, अपनी समवेदनाओं को, अपनी कलपनाओं को प्रगट करते हैं, इसलिए हमारे सुभाव के अनुसार, हमारी प्रकृति के अनुसार भाषा बदलती जाती है, कहीं पे भाषा सरल स्पस्ट और प्रवाह युक्त होती है, कहीं भाषा में आलंकारिक्ता होती है, कहीं पे प्रतीकों का भी प्रयोग किया जाता है, तो कहीं पे अलग-अलग अ शब्दों का प्रियोग होता है, जैसा कि आपने देखा होगा कि कहीं मनुष्य के लिए नर का प्रियोग हो रहा है, उसी तरह से कमल के लिए पंकज का प्रियोग हो रहा है, तो उसका एक सार्थक महत्तो है, रचनाकार एक विशेश उद्देश्च से परियावाची शब्दो का प्रियोग करता है उसी तरह से मुहावरों और लोकोक्तियों का प्रियोग देखिए ये दोनों चीजें साहित्य की जो सौंदर्य मैता है उसका जो सौंदर्य है उसको आगे बढ़ाते हैं तो आपको भाषा में मुहावरे और लोकोक्तियों का भी प्रियोग मिल जाएगा उसके अलावा, शब्द के जो चारों रूप हैं, तत्सम, तत्भो, देशज और विदेशज, इनका जगा जगा प्रियोग मिलता रहेगा, तो आपको एक सहित्य का विद्यारती होने के नाते, या पाठक होने के नाते, आपको इन सभी चीजों का ग्यान होना ज़िरूरी है, तभी आप भाषा की गहराई को समझ पाएंगे, उसमें नहित आर्थों को समझ पाएंगे, और उसे अभिव्यक्त करने की छमता का विकास भी कर सकेंगे हम तीसरा तत्तों देखते हैं वह है शैली शैली अर्थात कहने का धंग रिशनाकार अपनी बात को किस तरह से कहता है जैसे कि आपने देखा होगा कि संस्कृत में एक कहानी है कि एक राजा जब वृत्यु शैया पे था तो उसने अपने दो पुत्रों को बुल कि इसके बारे में जो अच्छी तरह से प्रकट करेगा उसे ही हम राजगदी देंगे तो बड़े लड़के ने वृक्ष को देखकर कहा कि सुखा हुआ वृक्ष खड़ा है और चोटे ने कहा कि रसहीन वृक्ष सामने लह लहा रहा है तो इस तरह से चोटे बेटे को राज गदी दीर आजाने कहा कि इसके विचारों में इसके भावों में बहुत ही गहराई है तो इसे कहते हैं कहने का धंग तो सहित्य में आपको जगा जगा हर राशनकार में अलग अलग धंग दिखाई देगा तो गदी को समझने के लिए आपको रचनाकार के कहने के ढंग उसकी रचना शैली को स्पस्ट रूप से समझना होगा तभी आप उसके रचनाकर्म को समझ सकेंगे मुक्रूप से शैली को अगर विभाजित करें तो चार तरह की शैलियां आपको नजर आएंगी सबसे पहले वरणात्मक शैली इसमें वरणन होता है किसी भी घटना का या किसी भी परिस्थिती का इसमें चित्रन किया जाता है और विस्तार होता है किसी भी कत्थे का जैसे कि आप देखेंगे कि आखरी चटान जो पाठ है आपका उसमें वरणात्मक तरीके से चीजों को प्रस्तुत किया गया है उसी तरह से दूसरी शैली होती है विचारात्मक शैली विचारात्मक शैली विचार प्रधान होती है और उसमें रचनाकार अपनी बात को कहते कहते विचारों की स्थापना भी करता चलता है जैसे आप अगर रामजन शुकल के निबंधों को देखें जिसमें क्रोध निबंध है तीसरी शैली होती है कथात्मक शैली उसमें कथा के माध्यम से अपनी बात को कहा जाता है कथा और कहानी बहुत ही रोचक शैली मानी जाती है और जितनी भी कहानियां हैं उसकी शैली को आप देखेंगे तो आप निश्यत रूप से प्रभावित होते होंगे और आपके पाठ में भी दो कलाकार आदि कहानियां संग्रहित हैं जिसमें कथा को संबादों के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है एक मौतुपुर्ण शैली है भावात्मक शैली भावात्मक शैली में भावों की प्रधानता होती है और अपनी बात को भावनात्मक धंग से सम्वेदनात्मक धंग से बहुत ही गंभीर शैली में प्रस्तुत किया जाता है तो इस तरह से आपने गद्य के अवयों को देखा और आपको यह सपस्ट हुआ होगा कि इसमें विचार तत्तो की कितनी प्रधानता है भाषा कितनी महत्वपुर्ण है और शैली अर्थात करने का धंग कितना जरूरी है लेकिन जब आप गद्य को पढ़ेंगे तो कुछ और बातें भी बहत्वपुर्ण है जैसे अगर पढ़ने के पहले आप उस्तक की भूमी का या उसका जो परिशय है उसका जो सारांश है उसको पढ़ने तो आपको साइद पढ़ने में सहुलियत होगी उसके अलावा एक-एक अनुछेत को ध्यान पूर्वक पढ़ें तो आपको समझने में सुविधा होगी फिर उसकी मुख्य बातों को आप विराम चिर्नों के माध्यम से उच्चारन करके और कई बार उतार चड़ाओं के साथ पढ़ने की कोशिश करें तो आपको समझने में सहुलियत होगी साथ ही पढ़ते समय बीच-बीच में रुक कर अगर आप पढ़ें और चिंतन मनन करते हुए आगे बढ़ें तो आपको पढ़ने की सहुलियत मिलेगी शिक्षारतियों जैसा कि आप जानते हैं कि आपके प्रश्णपत्र में अपठित गद्ये दिया जाता है अपठित गद्ये का मतलब है कि जिस पार्ट को आपने नहीं पढ़ाओ तो इसमें आपको अलग से प्रश्ण पूछे जाते हैं जिसमें गद्यांस दिया जाता है और गद्यांस पर आधारित प्रश्ण दिये जाते हैं का उत्तर लिखना होता है तो अपठित गद्य को कैसे पढ़ें यह जानना बहुत जरूरी है इसमें कुछ महत्वप्रोन बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है जैसे पढ़ने की गती अर्थात आप किस गती से पढ़ें जहां पर आपको पाट समझ में आरहा हो वहां आपकी गती तेज हो सकती है लेकिन जहां समझने में दिककत हो जहां भाशा विचार प्रधान हो या भावात्मक हो वहां आपकी गती धिमी होनी चाहिए तभी आपको कथे का स्पस्टी करन होगा दूसरी महत्वपुर्ण बात है कि आपको पढ़ने के बाद एक अनुक्षेद का चिंतन मनन करें अर्थात उसमें कौन-कौन सी मुख्य बातें कहीं कहीं हैं उन महत्वपुर्ण बातों को रेखांकित करें और उस पर थोड चाहिए इसका माइने है कि उसमें जो विचार आये हैं उसका ज्ञान होना चाहिए आपको विचारों का बोध इसलिए आवश्चक है क्योंकि कोई भी आप महत्वपुर्ण विश्य पढ़ते हैं गंभीर विश्य पढ़ते हैं तो उसमें विचारों की स्थपनाएं होती है उनमें कुछ तत्यों को रखा जाता है उन तत्यों को समझने के लिए जरूरी है कि आप उन विचारों का ज्ञान प्राप्त करें अगर विज्ञान का कोई लेखा पड़ते हैं तो उसमें आपको देखना पड़ेगा कि उनमें जो सब्दावली आई है और सारी चीजें उसमें विचार रखे गए हैं उनसे आपका तारतम में हो रहा है कि नहीं इसमें महतुपुर्ण बात यह होती है कि आपने जो पहले ज्ञान अरजित किया है उन अरजित ज्यान से उसका संबंद जोड़ें अर्थात आपका जो पूर्व ग्यान है वो यहां पर काम आएगा और उससे अगर आप जोड़ने की कोशिश करेंगे तो आपका जो नया विशय है वो बोधगम में हो जाएगा अगला विंदू है कि अंतर नहीं तो उदेश्यों को समझना कोई भी रचना जो होती है कोई भी विशय जो होता है उसमें कुछ उदेश्य होते हैं उन उदेश्यों को अगर आप समझते हैं तभी विशय आपके सामने स्पस्ट होता है विना उदेश्य के किसी भी रचना या किसी भी विशय को सामने नहीं रखा जाता है किसी भी पुस्तक को आप पढ़ेंगे तो उसका महत्वप्रण उदेश्य होगा तो उन उदेश्यों पर आपका ध्यान होना चाहिए और अंतिम बात है कि शब्द को देखने की आदर डाले चुकि आप जो भी विशे पढ़ रहे हैं वो विशे नया होगा और उस नय विशे में नय नय शब्द आएंगे कुछ पारिभाशिक शब्द भी आएंगे उनको समझना जरूरी है तो जब भी आपको कछिन शब्द सामने आएं तो आप कछिन शब्दों को अर्थ देखने की कोशिश करें उनका प्रियोग करना भी सिखें तो अंत में शिक्षार्तियों इस पूरे विचार विमर्ज से यही बातें समझ में आई कि गद्द को पढ़ना एक कला है और उसको अच्छी तरह से पढ़ने के लिए हमें उस कला को विक्सित करना चाहिए सामान ने बोल चाल के जो भाषा हम प्रियोग करते हैं उसे गद्द की भाषा कहते हैं और फोर्ट विलियम कॉलेज में जो गद्द का सुरूप शुरू हुआ उसका आज प्रिचार प्रिशार हो गया और विभिन कालखंडों में भारतिंदु यूग, दिवेदी यूग, प्रगतिवाद, प्रियोगवाद इस तरह से पूरे अनेक कालखंडों में आगे बढ़ते हुए भाषा का प्रिचार प्रिशार हुआ गद्द का प्रिचार प्रिशार हुआ और उसके बाद गद्य में हमने ये भी देखा कि उसमें विचार भाषा और शैली का महत्तु था और उनके वज़ा से गद्य का जो स्वरूप है वह हमें समझने की कोशिश करनी चाहिए साती हमने देखा कि जो अपठित गद्यान्श होता है उसे पढ़ने का एक कोशल विक्षित करना चाहिए तो इस तरह से इन सारी बातों को अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आप अच्छी तरह से गद्य को पढ़ेंगे समझेंगे और प्रश्ण पत्रों का उत्तर भी देंगे तो हमें उमीद है कि आप इन सारी बातों को ध्यान में रखकर आप गद्यान करें और उसे अच्छी तरह से समझें धन्यवाद